Hello everyone, welcome to Wings ek Udaan. I am Shahid Khan और Wingsekudaan में आपका स्वागत है। Dear students, finance account assistant पे हमारी एमसीक्यू सीरीज़ जो है वो जारी है। इसमें हम जीके पोर्शन को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि थर्टी मार्क्स का है। एंड इसी एमसीक्यू सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए एक और वीडियो लेके आए हैं आपके लिए, जिसमें हम कुछ और इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को देखेंगे हमेशा की तरह। एंड मैं आपको बता दूं, ऑलरेडी बहुत सारे टॉपिक्स जो हैं वो कवर हो चुके हैं एंड रिमेनिंग टॉपिक्स को हम जल्दी ही कवर करने की कोशिश करेंगे बिफोर ट्वेंटी एट्थ ऑफ फेब। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस पे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, Finance अकाउंट असिस्टेंट जो एग्ज़ाम हमारा सिक्स मार्च को होने वाला है, उसके रिगार्डिंग एक टेस्ट सीरीज़ लॉन्च हो चुकी है, जिसमें फाइव फुल लेंथ टेस्ट जो आपको देने को मिलेंगे एंड दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इन टेस्ट के रिगार्डिंग जानकारी लेने के लिए आप ये नंबर दिए गए हैं, इन पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, जेके पुलिस सब इंस्पेक्टर के एग्जाम के रिगार्डिंग भी एक एमसीक्यू सीरीज जो है वो लॉन्च हो चुकी है Wingsekudaan ऐप पे, जिसमें आपको फिफ्टीन टेस्ट जो है वो देने को मिलेंगे। तो चलते हैं हम आज के एमसीक्यूज पे। जैसा कि आप जानते हैं, हम एक नया टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, flora and fauna of J and K. And इसमें हम ऑलरेडी इसका पार्ट ए जो है वो डिस्कस कर चुके हैं, ये इसका पार्ट बी रहेगा एंड ये इसका लास्ट पार्ट रहेगा। रिमेनिंग क्वेश्चंस जो भी हैं फ्लोरा एंड फाना के रिगार्डिंग वो हम आज देखेंगे। चलते हैं हम आज के एमसीक्यूज पे बिना टाइम वेस्ट किए। लास्ट टाइम हमने क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक अपनी डिस्कशन की थी, तो ये है आज का पहला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारा है, dash wildlife sanctuary is located in Shopian and is and is bounded to north by Gumsar lake. तो इस लेक के बारे में हमने डिस्कस नहीं किया था, तो ये एक और यहाँ पे लेक के बारे में आपको मैंने बता दिया कि ये you know wild life sanctuary जो है, एक्स वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कोई भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो शोपियान डिस्ट्रिक्ट में है एंड जिसके नॉर्थ में क्या है, गुमसर लेक है। एंड इसका हमारा हमें करेक्ट ऑप्शन बताना है, तो ऑप्शन नंबर ए जो आप देख पा रहे हैं, हीरापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कहीं कहीं हीरपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी दिया गया है, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, इसके नॉर्थ में है Gumsar lake. And as I told you people के ये कहाँ पे है, शोपियान डिस्ट्रिक्ट में है। ओके, तो दो चीज़ें होगी इसके रिगार्डिंग। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि हमारे पास जो ओवेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कहाँ पे है, ये हमें है अनंतनाग में। Okay, it's in Anantnag, A लिख रहा हूँ। एंड इसके साथ साथ जसरोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की अगर बात हम करें तो ये जो है ये कठुआ में है। ओके, कठुआ डिस्ट्रिक्ट। तो ये दो चीज़ें भी आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बाय the way, Anantnag में ही है Rajpariya wildlife sanctuary, R P wildlife sanctuary is also in Anantnag and Overa भी अनंतनाग में है। इसका करेक्ट ऑप्शन था option number A, Hirapur wildlife sanctuary. चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हमारे पास है, how many national parks are there in Jammu region. तो हमें बताना है जम्मू रीजन में कितनी नेशनल पार्क्स हैं। तो मैं आपको बता दूं जम्मू रीजन में सिर्फ एक नेशनल पार्क है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा। एंड वो कौन सी नेशनल पार्क है? वो है Kishtwar national park. Okay, Kishtwar national park, ये आप सबको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। एंड इसके साथ साथ इसके साथ साथ ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई कब गई थी, सॉरी ये नेशनल पार्क जो है कब बनाई गई थी, 1981 में। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये स्नो लेपर्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाई गई थी, ये भी आप याद रखेंगे। एंड यहाँ पे मैं आपको बता दूं कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ हैं, शायद मैं आपको कल भी ऑलरेडी बता चुका हूँ कि brown bear and Himalayan cock यहाँ पे है। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एंड J&K में कितनी नेशनल पार्क्स हैं आ, इसके बारे में हम बात करेंगे, टोटल कितनी है। ओके, चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे सिर्फ जम्मू रीजन की बात हो रही थी, ये आप थोड़ा सा ध्यान दें इस पे। क्वेश्चन नंबर 18 हमारे पास है, which of the following wild life sanctuary is located in Jammu region. तो अब हमें बताना है कि जम्मू रीजन में कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो लोकेटेड है। तो मैं आपको बता दूं जम्मू रीजन में नंदनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, रामनगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, जसरोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। तो ऑप्शन क्या होना चाहिए, D all of the above. तो यहाँ पे जम्मू रीजन बोला है, आप जम्मू डिस्ट्रिक्ट को कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। यहाँ पे जम्मू डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो सिर्फ नंदनी एंड रामनगर जो हैं वो जम्मू डिस्ट्रिक्ट में हैं, लेकिन अगर जम्मू रीजन की बात करें तो जसरोटा भी जम्मू रीजन में ही आती है। As I told you people, Jasrota wild life sanctuary कहाँ पे है, कठुआ में है। ओके, एंड और भी कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं जो जम्मू रीजन में हैं, जैसे हमारे पास टाटा कुटी, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। ओके, ये भी जम्मू रीजन में है, कहाँ पे, पुंछ में। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसका correct option option number D था, all of the above. Question number 19 हमारे पास है, black necked crane which is also the UT bird of Ladakh is mostly seen in dash. तो मैं आपको बता दूं ये ब्लैक नेकेड क्रेन जो है ये सोमोरिरी लेक में पाई जाती है, यहाँ पे ये ज़्यादा देखने को मिलती है, इसीलिए J&K वालों ने इसको चेंज कर दिया as UT bird of J&K, क्योंकि ये यहाँ पे पाई नहीं जाती, J&K रीजन में ये पाई नहीं जाती, यहाँ पे जो you know कहीं ये देखने को नहीं मिलती, ये सिर्फ लद्दाख रीजन में देखने को मिलती है, इसलिए इसको चेंज कर दिया उन्होंने यूटी बर्ड। अब अब है कलीज फेजेंट, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। इसका आप कमेंट में नाम बताएंगे मुझे, साइंटिफिक नेम, साइंटिफिक नेम बताएंगे आप इसका मुझे, ठीक है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। By the way Tsomoriri lake जो है ये रामसर साइट भी है, ओके, ये रामसर साइट है। एंड इसके साथ साथ Tsomoriri lake is the highest, sorry sorry largest high altitude lake in India, largest high altitude lake in India. ये ऑलरेडी लेक्स में मैं आपको बता चुका हूँ। इसके साथ साथ इसका अल्टीट्यूड जो है वो है around four thousand metres. Okay, and इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये कहाँ पे है, चांगथांग रीजन ऑफ लद्दाख में है ये। ओके, ये भी आप याद रखेंगे। एंड लद्दाख में एक और लेक है जो पैंगोंग लेक के नाम से जाना जाता है। ओके, पैंगोंग लेक के नाम से जाना जाता है। एंड इसके साथ मैं आपको बता दूँ, this is the world's highest salt water lake, world's highest salt water lake, salt water lake. And एक बात आप याद रखना, brackish water lake and salt water lake एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं, ये आप याद रखिएगा, इनमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। ओके, अगर नहीं पता है तो आप ज़रूर करेंगे गूगल एंड खुद पता करने की कोशिश करेंगे, फिर आपको भूलेगा नहीं। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये इसका करेक्ट ऑप्शन था option number B. By the way जो गडसर लेक है ये गांदरबल में है। Okay, Gadsar lake is in Ganderbal. And इसके साथ साथ गांदरबल में गांगबल लेक, गांदरबल में मानसबल लेक, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट लेक्स हैं गांदरबल के। ये इसका करेक्ट ऑप्शन था। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारे पास है, as per the Wildlife Institute of India the total number of national parks in India is. तो टोटल, सॉरी इसमें थोड़ी सी टाइपिंग एरर है। तो Wildlife Institute of India के अकॉर्डिंगली J&K में कितनी नेशनल पार्क्स हैं, ये क्वेश्चन होना चाहिए था। इंडिया यहाँ पे मैं लिखा गया था, ओके, क्योंकि ज़्यादातर इंडिया के बारे में हम पढ़ते रहते हैं तो इंडिया दिमाग में रहता है, तो वो लिखने में इंडिया हो गया, कोई नहीं, आ, इसको मैंने करेक्ट कर लिया है। एंड यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो सकता है, देखो मैं आपको सबसे पहले बता दूँ कि मैंने बहुत जगह कन्फ्लिक्ट देखा है लोगों के बीच में इस, इस डेटा को लेके कि J&K में कितनी नेशनल पार्क्स हैं। लेकिन मैं आपको बता दूँ, जब हम Wildlife Institute of India की बात करते हैं तो यहाँ पे हैं J&K में four national parks. Okay, and कौन कौन सी नेशनल पार्क है, सबसे पहले हम ऑलरेडी पढ़, पढ़ चुके हैं दाचीगाम, हम जो है श्रीनगर में, फिर हम किश्तवाड़ पढ़ चुके हैं जो है कहाँ पे, किश्तवाड़ में ही, एंड फिर हम देखा हमने काजीनाग। ओके, काजीनाग भी हमने देखा जो बारामूला में है। ओके, एंड फोर्थ कौन सी हो सकती है, तो एक और नेशनल पार्क है जिसको, you know state, Jammu and Kashmir UT की, गवर्नमेंट साइड पे नाम नहीं उसका आ रहा है, लेकिन सलीम अली नेशनल पार्क भी एक नेशनल पार्क थी। Okay, Salim Ali national park, ये भी आप याद रखेंगे। बट अब इसको कंसिडर नहीं किया जा रहा है काफ़ी जगहों पे एज एन नेशनल पार्क। तो लेकिन wild life institute of India के accordingly still there are four national parks in J and K UT, J and K UT, and there is one national park in Ladakh UT. Okay, there is one national park in Ladakh UT. And पे हम इसके रिगार्डिंग स्क्रीनशॉट्स मैंने रखे हैं ऑफिशियल साइट्स के, मैं आपको बताऊंगा। आप इस टाइम पे जो मैं आपको बता रहा हूँ बस वो सुने, आ, सब क्लैरिटी हो जाएगी at the end of this video. कोई बात नहीं, ये इसका करेक्ट ऑप्शन था, ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 21 हमारे पास है। क्वेश्चन नंबर 21 है, Kazinag national park is famous for Capra falconeri, what is its status in the IUCN red list. सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि आईयूसीएन रेड लिस्ट है क्या चीज़। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसका फुल फॉर्म है international union for conservation of nature. Okay, international union for conservation of nature लिखनी में आ रहा हूं लेकिन मैं आपको बता रहा हूं तो आप याद रखिएगा। ये एक you know organisation है इंटरनेशनल लेवल पे एंड ये 1948 में एस्टैब्लिश हुई। इसके हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है। ओके, ये आप याद रखेंगे इतनी चीज़ें। एंड इसके साथ साथ यही रेड लिस्ट करती है इशू, ओके, यानी रिलीज करती है ये रेड लिस्ट, यही ऑर्गेनाइजेशन। एंड उस रेड लिस्ट में होता क्या है, थ्रेटनेड स्पीशीज़ जो होते हैं ना उनके नाम होते हैं कि ये स्पीशीज़ आने वाले टाइम में ख़त्म हो जाएगा, इसकी प्रजाति ख़त्म हो जाएगी, या फिर ये स्पीशीज़ जो है इसकी प्रजाति जो है वो घट रही है, या फिर किसी स्पीशीज़ की प्रजाति जो है बढ़ रही है। एंड अकॉर्डिंग टू that ये लिस्ट में चेंजेस आती रहती हैं। ओके, उनका स्टेटस चेंज होता रहता है। तो अब यहाँ पे आपको ये पता चल गया कि आईयूसीएन, आ, क्या है। एंड इन्होंने 1964 में ये रेड लिस्ट निकालनी शुरू की, रिलीज करनी शुरू की। ओके, एंड अब हमें बताना है कि कैप्रा फैल्कोनेरी का क्या स्टेटस है आईयूसीएन रेड लिस्ट के अकॉर्डिंग। तो हमें यहाँ पे इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, जो आप देख पा रहे हैं, नियर थ्रेटनेड। इसके लिए भी मैंने you know and पे मैं आपको क्लैरिटी दूंगा, क्योंकि बहुत जगहों पे मैंने बहुत लोगों को पीडीएफ शेयर करते हुए देखा है जहां पे वो इंफॉर्मेशन इनकरेक्ट बता रहे हैं। वो बता रहे हैं कौन सी information, wild life institute of J and K जो है उसकी इंफॉर्मेशन बता रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, क्योंकि जब आईयूसीएन स्टेटस ही एक अलग ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इशू किया जाता है तो सबसे ज़्यादा रिलायबल हमारे लिए वही हो जाता है। ओके, तो मैं आपको एंड पे बताऊंगा, फिलहाल आप इतना याद रखें कि कैप्रा फैल्कोनेरी का जो स्टेटस है आईयूसीएन के अकॉर्डिंगली वो है near threatened. And Capra falconeri है क्या पता है आपको? ये हमारा मारखोर है। ओके, जिसके लिए फेमस है काजीनाग नेशनल पार्क। कहाँ पे है ये? It is in Baramulla.
Okay, it is in Baramulla, ये आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 22 हमारे पास, how many categories are there in the IUCN red list. तो रेड लिस्ट में कितनी कैटेगरीज हैं? Total there are 9 categories in red list. Okay, IUCN के द्वारा जो रेड लिस्ट इशू की जाती है उसमें 9 कैटेगरीज हैं। Okay, option number C. And उन 9 कैटेगरीज के आपको नाम याद रखने हैं। ओके, हो सकता है क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि मैं आपको बता दूँ इन्वायरमेंट बायोडाइवर्सिटी आपका जीके में भी है, कश्मीर को छोड़ के, जे एंड के को छोड़ के, यू नो जनरली जीके में भी ये अलग से टॉपिक है, तो आईयूसीएन से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, इसलिए आप ये 9 कैटेगरीज देखेंगे एक बार। ओके, यहाँ पे मैं सारी नहीं बता पता पा रहा हूँ आपको, लेकिन ये बहुत ईजी है, आप गूगल करें एंड आपको पता चल जाएगा कि 9 कैटेगरीज कौन कौन सी हैं। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 23 हमारे पास है, Cervus hanglu is in dash category according to IUCN red list. तो आईयूसीएन रेड लिस्ट के अकॉर्डिंगली सर्वस हांगलू जो है ये किस कैटेगरी में आता है? तो मैं आपको बता दूं ऑप्शन नंबर बी जो आप देख पा रहे हैं critically endangered. Okay, critically endangered category में आता है हमारा सर्वस हांगलू, जो हमारा हांगुल है। ओके, बेचारा हांगुल जिसको कश्मीरी स्टैग भी कहते हैं, ये आप याद रखेंगे। फेमस कहाँ पे है ये? Dachigam national park. Okay, Dachigam national park, वही दाचीगाम नेशनल पार्क जिसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि it is in Srinagar district. Okay, सबसे पहले ये श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में है। क्विकली मैं आपको बता दूं, it is in Srinagar district, it is in Zabarwan range and इसके साथ साथ 1981 में नेशनल पार्क डिक्लेयर की गई। उससे पहले क्या था ये? प्रोटेक्टेड एरिया 1910 से प्रोटेक्टेड एरिया। ओके, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये इसका करेक्ट ऑप्शन था, critically endangered. Question number 24 हमारे पास है, which of the following is example of xerophytic vegetation. तो अब ये किस तरह की वेजिटेशन होगी एंड इसकी कौन सी एग्जाम्पल है हमारे पास। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, जेरोफाइटिक वेजिटेशन जो होती है ये एक्चुअली वहाँ पे होती है जहाँ रेनफॉल बहुत कम होता है। Okay, when there is absence of rainfall, तो उन जगहों पे जेरोफाइटिक वेजिटेशन जो होती है ये ग्रो करती है। कुछ टाइप के प्लांट होते हैं ये, एंड ये नो, you know ये जो होते हैं यू नो जहाँ बारिश नहीं होगी और ऑब्वियसली वहाँ पे ड्राई हैबिटेट्स होंगे एंड वहीं पे ये ग्रो करते हैं। एंड मैं आपको बता दूं यहाँ इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, एगेवस। तो ये है एग्जाम्पल किसकी, जीरोफाइट फाइटिक वेजिटेशन की। एंड मैं आपको बता दूं ये मोस्टली लद्दाख यूटी में पाई जाती है इस तरह की वेजिटेशन। एंड कैक्टस भी जो है ये भी जीरोफाइटिक वेजिटेशन का ही एग्जाम्पल है। क्यों? क्योंकि ये जो होते हैं बहुत कम पानी पे भी you know grow कर सकते हैं, ज़िंदा रह सकते हैं। ओके, एंड मैं आपको बता दूँ इन प्लांट्स को कहा जाता है सकलेंट्स। ओके, सकलेंट्स कहा जाता है इनको। क्यों? क्योंकि ये वाटर स्टोर कर लेते हैं। ओके, वाटर जितना भी पानी इनको मिलता है अपने अंदर स्टोर कर लेते हैं और जब ज़रूरत पड़ता है तब ये उस वाटर को यूज़ कर दें। ओके, तो ये इसका करेक्ट ऑप्शन था। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ऑलरेडी बता दूँ कि ये यहाँ पे जो आप टीक, साल एंड पीपल देख पा रहे हैं, ये जम्मू डिवीजन में पाए जाने वाले कुछ फ्लोरा हैं, कुछ टाइप ऑफ प्लांट्स हैं। ओके, ये आप याद रखेंगे, इट इज़ इन, ये मोस्टली जम्मू रीजन में मिलते हैं। ओके, चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आप क्या करेंगे, आप इनके साइंटिफिक नेम्स देखेंगे, आप इनके साइंटिफिक नेम्स देखेंगे। जैसे पीपल का साइंटिफिक नेम देखेंगे आप, क्या है इसका है फिकस रिलीजियोसिया। ओके, फिकस रिलीजियोसा। इसी तरह आप बाकी नाम देखेंगे इनके, क्योंकि साइंटिफिक नेम पूछे जा रहे हैं अब एसएसबी के द्वारा, तो आप इसमें इसको ध्यान रखेंगे। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 25 हमारे पास है, which of the following plant is also called as Indian rosewood. तो इंडियन रोजवुड किस प्लांट को कहा जाता है? तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, शीशम। तो शीशम को ही कहा जाता है इंडियन रोजवुड। एंड इसका साइंटिफिक नेम मैं आपको बता दूँ है Dalbergia. Okay, Dalbergia sisso, S I S S O. तो ये इसका साइंटिफिक नेम है एंड इसी को इंडियन रोजवुड कहा जाता है। एंड मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये भी जम्मू रीजन में पाया जाता है मोस्टली, ये भी आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। By the way चीर, पीपल एंड टूना ये भी आ, कुछ टाइप ऑफ फ्लोरा हैं जो जम्मू रीजन में पाए जाते हैं। ओके, ये भी आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Burzahom is a Neolithic site in Srinagar district. It is famous for which of the following tree? तो बुर्जहोम जो है एक बहुत फेमस न्योलिथिक साइट है, कहाँ पे? श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में। मैं आपको बता दूँ ये फेमस है बिर्च ट्री के लिए। ओके, क्योंकि बिर्च ट्री को ही क्या कहते हैं? बुर्ज, किसमें? कश्मीरी लैंग्वेज में। एंड बुर्ज से ही निकला है बुर्जहोम। ओके, बुर्जहोम ये जगह का नाम जो है इसी ट्री की वजह से पड़ा है, तो ये भी आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ पॉपुलर, चिनार एंड वॉलनट भी इंपॉर्टेंट ट्रीज हैं, कहाँ पे? कश्मीर डिवीजन में पाए जाते हैं ये। ओके, कश्मीर डिवीजन में पाए जाते हैं।
एंड अपनी लैंग्वेज में आपको इसके अलग अलग नाम देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे आ, हमारे पास जो पॉपुलर है इसको आ, हमारे यहाँ एक अलग नाम से जाना जाता है, इसी तरह आ, अलग किसी डिस्ट्रिक्ट में किसी और नाम से जाना जाता होगा। तो अगर इनके डिफरेंट डिफरेंट लोकल नेम्स हैं, लेकिन आप याद रखेंगे ये ज़्यादातर कश्मीर रीजन में पाए जाते हैं। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन हमारे पास है, silver fir is mostly found in Kashmir region. In Kashmiri language, in Kashmir language नहीं है, it is actually in Kashmiri language, I missing है, इट इज़ कॉल्ड एज। तो सिल्वर फल फर को कश्मीरी लैंग्वेज में क्या कहते हैं? तो हमें आपको बता दूं इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, बुदुल। ओके, बुदुल कहते हैं इसको इन कश्मीरी लैंग्वेज एंड ये ज़्यादातर कश्मीर रीजन में पाया जाता है सिल्वर फर, ठीक है। इसके साथ साथ जो बुर्जा है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, बिर्च ट्री एंड कायुर जो है ये असल में हमारा होता है क्या, ब्लू पाइन। ब्लू पाइन जो ट्री है इसको कश्मीरी में कायुर कहते हैं। ओके, कायर नहीं है ये, कायूर है, ठीक है। तो आप ये याद रखेंगे एंड इनके आप scientific name as I told you people पता करेंगे एंड याद रखने की कोशिश करेंगे, हो सकता है। एंड मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे ये बता दूं कि एज यू पीपल नो के J and K section there are ten topics and J and K section is one of the topic है, उसके बहुत सारे टॉपिक्स हैं। तो अगर रेशियो देखें तो थ्री मार्क्स हर टॉपिक से एंड अकेले जे एंड के से अगर सिर्फ थ्री मार्क्स आने वाले हैं तो वो कहाँ से आएंगे कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता है, लेकिन फिर भी you know risk नहीं ले सकते, तो इसलिए आपको याद रखने पड़ेंगी ये चीज़ें। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसका correct option option number B था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट हमारे पास है, Rajpariya wildlife sanctuary derives its name from a dash. तो राजपारियां वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है इसका नेम कहाँ से डिराइव किया गया है? सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो ये राजपारियां वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, इसको डक्सुम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी कहा जाता है। क्या कहता है? कहा जाता है Daksum wildlife sanctuary, wildlife sanctuary. And ये कहाँ पे है? Already told you people it is in Anantnag. And यहाँ पे हमें बताना है कि इसका नाम कहाँ से ड्राइव किया गया है, तो मैं आपको बता दूं एक स्ट्रीम है जिसका नाम है राजपारियाँ एंड उस स्ट्रीम के नाम पे ही इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नाम है राजपारियाँ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, आप ये याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस। एंड हमने कोशिश की है कि you know flora and fauna के रिगार्डिंग जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको डिस्कस कर लें। ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं लेकिन अब टाइम भी उतना नहीं है एंड uh, इसके वेटेज भी उतनी नहीं है जे एंड के की कि हम इस पर पी एच डी वाली रिसर्च करने बैठ जाएं, ठीक है। लेकिन जितना मैंने आपको बताया आप इतना तो एटलीस्ट ज़रूर याद रखें। एंड इसके अलावा आप कुछ ऐड करना चाहते हैं so that's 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 excellent. And let me tell you now के जो हमारा कन्फ्लिक्ट है नेशनल पार्क्स को लेके, ओके, नेशनल पार्क्स को लेके जो कन्फ्लिक्ट है इसके रिगार्डिंग मैं आपको थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन दे दूं यहाँ पे। तो ये है हमारा Wildlife Institute of India and ये इसकी साइट है, ऑफिशियल साइट है। ये आप देख पा रहे हैं नेशनल पार्क्स पे क्लिक है एंड अब देखते हैं हम कि J&K के बारे में क्या बोल रहा है ये। तो अब यहाँ पे देख पा रहे हैं J&K you know serial number 34, चार national parks. Okay, there are 4 national parks in J&K according to Wildlife Institute of India. एक तो आप ये याद रखेंगे एंड दूसरा लद्दाख में there is only 1 national park, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, हेमिस नेशनल पार्क। एंड जो क्या है, it is the largest national park in India, ये भी आप याद रखेंगे। ये सिर्फ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कन्फ्यूजन ना हो, ओके, क्योंकि ये हमारा सीरियल है, ये, अ, इनका एरिया है मेरे ख्याल से और ये नेशनल पार्क्स का नंबर है। मैं आपको फिर से दिखा दूँ, अ, this is state, this is, uh, state area and this is number of national parks, जो कि आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, 4 फॉर जम्मू एंड कश्मीर। इसलिए मैं आपको कहा कि अभी भी जो सलीम अली नेशनल पार्क है, जिसको सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क भी कहते हैं, वो भी कंसिडर किया जा रहा है नेशनल पार्क इसके द्वारा, Wildlife Institute of India. And मैं आपको ये भी बता दूं कि ये देखें आप डेट 24 फेब 2022, तो ये अपडेटेड रहता है, ऐसा नहीं है कि ये कोई पुराना डेटा है। एक तो होगी ये हमारे पास बात, तो यहाँ पे अब क्या बात बनती है कि there are 4 national parks according to Wildlife Institute of India. And दूसरी बात मैं आपको बता दूं, J&K के वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के according there are only 3 national parks in J&K UT. Okay, तो ये कन्फ्लिक्ट है एंड मैं आपको सिर्फ क्लैरिटी दे रहा हूं कि ये क्वेश्चन कन्फ्लिक्टेड है, दो अलग गवर्नमेंट साइट्स दो अलग चीज़ें बता रही हैं, मैं दो अलग बात, बातें बता रही हैं। एंड एंड में आपको मैं एसएसबी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बताऊंगा कि ये क्या है, just bear with me. And इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं आईयूसीएन स्टेटस पे भी बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट है, लेकिन ये देखें आप, ये रेड लिस्ट जो है आईयूसीएन की, यहाँ पे एक सर्च बार होता है, वहाँ पे आप कोई भी नाम डालें एग्जैक्टली, लेकिन you know उसकी स्पेलिंग के साथ, तो आपको आईयूसीएन स्टेटस मिल जाएगा। And this is the authentic site, क्योंकि आईयूसीएन ही करता है रिलीज you know ये स्टेटस। तो यहाँ पे कलीज फीजेंट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, यूटी बर्ड, एंड इसका नाम क्या है, लफोरा ल्यूकोमेलेनस, एंड इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, least concern, LC. Okay, least concern, ये यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये इसका लीस्ट कंसर्न आईयूसीएन स्टेटस है। एंड इसके साथ साथ एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, हांगुल जो सर्वस हांगलू हमारा है, जो हमारा कश्मीरी स्टैग है, इसका ये देखें, मैं आपको बता रहा था कि सर्च बार होता है, यहाँ पे आप गूगल पे जाके सर्च करेंगे तो आपको सबका स्टेटस मिल जाएगा, किसी और जगह पे जाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी साइट जो है मिसलीड कर रही हैं, गलत बता रही हैं, वहाँ पे नहीं जाना है। तो देखें इसका है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, क्या है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड। ओके, ये दाचीगाम नेशनल पार्क में फेमस है, ये भी आप याद रखेंगे। और इसके साथ साथ मारखोर हमारा कैपरा फैल्कोनेरी जो काजीनाग नेशनल पार्क में फेमस है, जो कि बारामूला में है। एंड यहाँ पे आप इसका देखें नियर थ्रेटेंड, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। This is just to tell you people, क्योंकि मैंने बहुत सारी लड़ाइयाँ देखी हैं Facebook पे, एक तो आईयूसीएन स्टेटस के रिगार्डिंग एंड दूसरा नेशनल पार्क्स का नंबर क्या है। ओके, तो इतना आपको क्लैरिटी है। अब मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पे बताता हूँ। तो ये देखिए अब एसएसबी क्या कर रहा है कि ये है सुपरवाइजर का एग्जाम, उसका पेपर है ये, ओके, सुपरवाइजर का। एंड क्वेश्चन क्या पूछ रहा है SSB, how many national parks are there in Jammu and Kashmir. ना वो UT of Jammu and Kashmir बोल रहा है, ना वो former Jammu and Kashmir state बोल रहा है। तो क्वेश्चन की लैंग्वेज ही गलत है सबसे पहले। ओके, एंड उसके बाद आप देखें कि फाइव ऑप्शन को एसएसबी करेक्ट कर रहा है, टिक मार रहा है, यानी कि एसएसबी के accordingly there are five national parks in Jammu and Kashmir, जो कि नहीं है। ओके, एंड इसके साथ आप यहाँ पे क्या इंटरप्रेट कर सकते हैं कि ये जम्मू एंड कश्मीर स्टेट की बात कर रहा है ऑब्वियसली यहाँ पे क्वेश्चन में, लेकिन लैंग्वेज ठीक नहीं है। एंड दूसरी बात, यहाँ पे वो अगर जम्मू एंड कश्मीर स्टेट की बात कर रहा है तो वो UT of Ladakh and UT of Jammu and Kashmir दोनों को ले रहा है। एंड यूटी ऑफ लद्दाख में वो एक ही नेशनल पार्क है, UT of Jammu and Kashmir में फिर कितनी होनी चाहिए, चार नेशनल पार्क। तो इससे यही एनालिसिस है, यही इंटरप्रिटेशन है कि there are four national parks in Jammu and Kashmir UT. And अगर Jammu and Kashmir former Jammu and Kashmir state की बात करें तो there were five national parks including the Hemis national park of Ladakh region. Okay, तो ये आप देखें एसएसबी तक को कंफ्यूजन है, एसएसबी तक गलत क्वेश्चन पूछ रहा है, देख पा रहे हैं ना आप, क्योंकि ये लास्ट ईयर ही हुआ है, ये ज़्यादा क्योंकि क्योंकि दो टू थाउजेंड नाइनटीन में क्या हुआ है, जे एंड के जो है दो यूटीज़ में बट गया है, लेकिन ये टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में मेरे ख्याल से ये पेपर हुआ है एंड इसमें ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एंड इसके बाद मैं आपको यही कहूँगा कि आप wild life institute of India को लेके चलें, जो कि बता रहा है there are four national parks in Jammu and Kashmir UT, okay, and one in Ladakh. ये मैं आपको सिर्फ क्लैरिटी दे रहा हूँ क्योंकि जब इतनी इतनी बड़ी गवर्नमेंट साइट्स को क्लैरिटी नहीं, नहीं है तो भाई हम कहाँ से लाएं इन्फॉर्मेशन, है कि नहीं, क्योंकि हम रिलाई करते हैं गवर्नमेंट डेटा पे। जब गवर्नमेंट डेटा ये बोल रहा है तो आप देख पा रहे हैं ना, तो ये मैं आपको इसीलिए दिखाना चाह रहा था ये क्वेश्चन। ओके, तो I hope आप इस पर कमेंट नहीं करेंगे, क्योंकि आप कमेंट करेंगे भी तो मेरे ख्याल से कुछ होने वाला है नहीं। ये डेटा में वेरिएंस है, कहीं पे कुछ डेटा है, कहीं पे कुछ डेटा है, लेकिन मैंने आपको दोनों डेटा बता दिए। ओके, मैंने आपको दोनों डेटाज बता दिए।
एंड आपकी तसल्ली के लिए मैं आपको ये भी बता दूँ कि देखिए नेशनल पार्क ये department of wild life Jammu and Kashmir है। ओके, ये उसकी पीडीएफ है, ऑफिशियल साइट पे है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दाचीगाम, किश्तवाड़, काजीनाग। तो यहाँ पे सलीम अली नेशनल पार्क या फिर सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क जो है वो नहीं दिखाई गई है। ओके, तो लेकिन wild life institute of India पे कितनी है? फोर। तो वहाँ पे हम यही एनालिसिस करते हैं कि सलीम अली नेशनल पार्क को भी वो अभी कर रहे हैं कंसिडर। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें सिर्फ क्लैरिफिकेशन के लिए, तो आपके आपको डाउट ना रहे। ओके, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care. And जो मैंने बताया इसको समझने की कोशिश करेंगे आप कि ये किस तरह से है। ओके, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care and अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करना। थैंक यू सो मच, आपके कमेंट्स देखे मैंने। You know it, it sound so nice के कोई आपके बारे में इतना you know अच्छा बोल रहा है। एंड ऑफकोर्स uh, मैं बहुत टाइम देता हूँ इस वीडियो के लिए, but still thank you so much for your comments and see you people in next lecture. Take care and पढ़ते रहें।